Haryana at nine PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। खांडा गांव में करंट लगने से दादी पोते की मौत। सरकारी सप्लाई का पानी आया हुआ था और बिजली की पानी वाली मोटर चली हुई थी, उसी समय हुआ हादसा। खरखौदा की खांडा गांव से एक बड़ी दर्दनाक घटना सामने आई है, जिसमें करंट लगने से दादी व पोते की एक साथ मौत हो गई। परिजनों को कुछ देर बाद इस बारे में पता चला। जानकारी के मुताबिक खांडा गांव की करीब पिचहत्तर वर्षीय मां शांति देवी और उसका तेरह वर्षीय पोता शिवम घर के उस हिस्से में थे, जिसमें सप्लाई का पानी आते वक्त मोटर चलाकर पानी भरा जाता है। परिवार के अन्य सदस्य घर के दूसरे हिस्से में थे। मंगलवार की दोपहर को सरकारी वाटर सप्लाई का पानी आया हुआ था। वह मकान के दूसरे हिस्से में दादी पोते पानी की मोटर चलाकर पानी भर रहे थे। दोनों को वहां पर करंट लग गया और करंट लगने से दोनों की मौत हो गई। परिवार के अन्य सदस्यों को काफी देर बाद पता चला। उस समय पता चला जब लड़के व दादी को ढूंढते हुए घर के दूसरे हिस्से में पहुंचे। बताया जाता है कि जगमेंद्र के दो लड़के व एक लड़की हैं। जगमेंद्र का छोटा लड़का अपनी दादी के साथ पानी भरवा रहा था, उसी समय ये हादसा हुआ है। लड़का शिवम छठी कक्षा का छात्र है। इस दर्दनाक हादसे से पूरे गांव में शोक की लहर है। बताया जाता है कि गांव की 12 बजे से 2 बजे तक बिजली आपूर्ति होती है। बिजली चले जाने की काफ़ी देर बाद परिजनों ने दोनों को वहां पर देखा, जिसके बाद हादसे का पता चला। खांडा निवासी जिस युवक जगमेंद्र की मां व बेटे की करंट से मौत हुई है, दरअसल वह जगमेंद्र बेहद शरीफ और ईमानदार है और पेशे से कोच है, जिसने खुद मेहनत करके खांडा गांव के ही नहीं आसपास के विभिन्न गांव के बच्चों को खेलों में आगे बढ़ाया है। ग्रैपलिंग खेल के कोच जगमेंद्र बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर लगे रहते हैं ताकि बच्चे खेलों में आगे बढ़ें। लेकिन इस हादसे से पूरे गांव में मातम छा गया है। बच्चों के खेलों के काम से ही आज भी जगमेंद्र हादसे के वक्त घर से बाहर थे। एग्जाम शेड्यूल्ड। HSSC ने पुलिस एसआई ग्राम सचिव समेत कई भर्ती परीक्षाओं का शेड्यूल जारी किया। देखिए पूरी लिस्ट। जॉब्स Haryana HSSC पटवारी ग्राम सचिव एग्जाम शेड्यूल। परीक्षा की तैयारी कर रहे हरियाणा के युवाओं के लिए अच्छी खबर। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने कई भर्ती परीक्षाओं के लिए शेड्यूल जारी किया है। HSSC ने पुलिस विभाग की भर्तियों, ग्राम सचिव, पटवारी समेत कई भर्तियों के लिए शेड्यूल जारी किया है। इन पदों के लिए जिन उम्मीदवारों ने आवेदन किया था वे आधिकारिक वेबसाइट या नीचे दी गई लिंक पर जाकर परीक्षा का शेड्यूल चेक कर सकते हैं। पहलादपुर महिला खिलाड़ी साक्षी पर मारपीट मामले में घायल खिलाड़ी को लेकर एसपी से मिले ग्रामीण। एसपी ने मामले की जांच सोनीपत DSP रविंद्र को सौंपी। बुधवार को सोनीपत DSP रविंद्र सिंह गांव में पहुंचकर मामले की जांच करेंगे और ग्रामीणों से भी पूरे मामले की जानकारी लेंगे। जो दोषी होगा उसके खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाएगी। परिजनों का आरोप है कि उसकी लड़की खेलों में आगे बढ़ रही थी, लेकिन गांव का ही एक परिवार इससे नाराज था, इसलिए वारदात को अंजाम दिया गया। खैर, जांच में पूरा मामला सामने आएगा। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।